पंजाब के आरतियों के गेहु खरीदने से नानोकर के बाद कांगरा के मंद में एफसी आई ने खरीद केंद्र खोल किसानों को बड़ी रहत दी हैं। किसले 20 साल से गेहु खरीद केंद्र खोलने की मांग को लगातार दर्किनार किया जाता रहा है पर इस बार विधायक रीता धिमान के प्रयास रंग लाए और सैकड़ों किसानों को हजारों टन गेहु बेचने के लिए पंचाब के चकरों से चुटकारा मिल गया। कि दौरा विधानसवाक शेतर में आ रही थी। उस समस्या का हल करते हुए मुख्य मंत्री माचल परदेश वो स्थानी विधायका लीता दिमान जी का मैं हार्दिक धन्यवाद करता हूं। जिनों ने इस समस्या को पुर जोर तरीके से सरकार के बीच में उठाया। तो उसका जो रिजल्ट हमें देखने को मिला। कि इतने छोटे समय में मंद ठाकिर द्वारा में जो ग्याहूं खरीद की एफसी आई द्वारा मंडी जो लग गई है। इसके लिए इलाका के जो किसान हैं उनकी बहुत बड़ी समस्या का हल हुआ है। पब्लिक चैनल के माद्यम से बिधायका रिता दिमान जी का मुख्य मंत्री हिमाचर प्रदेश सरकार श्री जैराम ठाकुरू जी का हार्दिक धन्यवाद करता हूं कि लोगों की समस्या को देखते हुए उन्होंने ये मंडी खोलने का जो नेदने लिया है। ये बहुत बड़िया और उची तिने नेयमें का खार्दी स्वागत हो धन्यवाद करता हूं। ये हमारे मंड कशेत्र के जितने भी हमारे लोग हैं किसान हैं उनकी बहुत बड़ी समस्या थी। और ये जब मैं बड़ाई को बनी तब से ये लोग आपने समस्या को बताते हैं। और इससे पहले डेर साल पहले हमारे ये हमाने मंत्री कृष्ण मंत्री जी का दौरा भी हुआ था। उन्होंने अनॉस्मेंट भी गी थी मंडी की करवाई थी इन किसानों के लिए। और यहां के जितना मंड कशेतर में धाना होता है जितनी फसल होती है शायद इतनी पूरे हमाचल परदेश में होती होगी। और इनकी समस्या को देखते हुए मैंने मुख्य मंत्री जी ने भी मैं उनके ध्यान में भी थी ये बात और उन्होंने भी प्रियास किया है और पर्मानेट यहां मंडी जो है वो खलो आई जाएगी वहां और जो जो अचानक इनका समस्या को सामना करना पड़ा जैसे कर दिया कि हम आपकी फसल को नहीं करे देंगे तो यह 15 दिन के वीज भी मैंने मुख्य मंत्री जी ने जो हमें प्रमिशन दी है यहां मंडी खूल लेगी इसके लिए मैंने मुख्य मंत्री जी का मैं धन्यवाद करना चाहूंगी वाकि हमारे जितने भी हमारे इलाके के किसा atalyan भाए हैं उनसे अग्रया भी करना चाहूँ गी कि आपको किसी वी अश्वासन भी देना चाहूंगि कि किसी वह सामना नहीं करने पड़ेगा जो भी होगा इन Montry ठीव तरफली कि किक हमारे फीर परेसे कि कमीं नहीं रहेगी ज़रूरत में कर,